नमस्कार, मैं हूं firoj hashmi. आज बापू धाम चंपारण में गांधी जी को नमन करके गरीब विरोधी C double A N R C N P R के विरोध में एक महीने की जनगणमन यात्रा की शुरुआत होनी थी। समाज के सभी तबकों के लोग इस यात्रा में शामिल थे, लेकिन आज चंपारण में kanhaiya kumar को गिरफ्तार कर लिया गया है और प्रशासन से जो जानकारी सामने आई है उनको परमिशन नहीं दिया गया था और वहां के जो लोग थे उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन प्रशासन का कहना है लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया है। सभी समाज के लोग वहां इकट्ठा हुए थे जहां इसकी भी परमिशन नहीं दी गई थी।
पीछे तक आ रही है, सब सुन रहे हैं। तो आप सबको सबसे पहले आप इतनी संख्या में हमारे साथ बापू आश्रम आए हैं, बापू धाम आए हैं, इसके लिए आपको धन्यवाद देते हैं। और दूसरी बात दूसरी बात आप सब जानते हैं कि आज गांधी जी का बलिदान दिवस है और आज ही के दिन गोडसे ने गांधी जी की हत्या कर दी। और आप ये जान लीजिए कि गांधी जी के हत्या के प्रयास छह बार किए गए थे, छह बार। ऐसा नहीं है कि विभाजन के चलते गांधी जी की हत्या की गई। गांधी जी की हत्या इसलिए की गई क्योंकि गांधी कहते थे ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान, इसलिए गांधी जी की हत्या की गई। इसलिए आज हम जिस तरह की परिस्थिति में खड़े हैं, जिस तरह से समाज के बीच नफरत फैलाया जा रहा है, जिस तरीके से दिन रात हिंदू मुसलमान करके लोगों के बीच में दूरियां बढ़ाई जा रही है, जिस तरीके से अपने ही देश में अपने देश के नागरिकों को दोयम दर्जे का बताया जा रहा है, ऐसी परिस्थिति में हम गांधी आश्रम आए हैं, भितरवा आए हैं गांधी जी का संदेशा लेने के लिए। वही संदेशा जिसमें गांधी कहते हैं कि किसी भी इंसान के साथ किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा। लेकिन ये कितनी अजीब बात है कि आज हम लोगों को गांधी जी के मूर्ति के ऊपर माल्यार्पण करके, माता कस्तूरबा के ऊपर माल्यार्पण करके बेतिया जाना था और बेतिया में कार्यक्रम करने के बाद मोतिहारी जाना था।
लेकिन पुलिस का ये कहना है, प्रशासन का ये कहना है कि आपका परमिशन कैंसिल कर दिया गया है कल रात में।
फिर भी लोग वहां इकट्ठा हुए, जिसको लेकर प्रशासन ने kanhaiya kumar को गिरफ्तार कर लिया। kanhaiya kumar जनगण मन के तहत एक मुहिम चलाई है देश में, जो C double A N R C N P R के खिलाफ है। और kanhaiya kumar का कहना है, हम संविधान बचाने निकले हैं। आज बापूजी की पुण्यतिथि है और आज जैसे ही kanhaiya kumar बिहार के चंपारण में गांधी जी के मूर्ति पर माल्यार्पण किया, उसके बाद ही पुलिस ने kanhaiya kumar को गिरफ्तार कर लिया। kanhaiya kumar ने ट्वीट किया है, साथी पर कार्रवाई करके दो संदेश दिए हैं। अगर आप शाह और शहंशाह के चाटुकार हैं तो कोई भी अपराध हो, सरकार नियम कानून ताक पर रखकर आपको बचाएगी। और दूसरा, अगर आप इनके लूट तंत्र का सच सबको बताते हैं तो कानूनों की धज्जियां उड़ाकर आपकी हवाई उड़ान क्या, सांस लेने पर भी बैन लगा देगी। ये ट्वीट किया है kanhaiya kumar ने। फिलहाल kanhaiya kumar की चंपारण से कई और जगहों पर जाना था, उन्हें कई और स्थान पर जाना था, मगर उनका परमिशन कैंसिल कर दिया है, ऐसे वहां की सरकार कह रही है, प्रशासन कह रही है। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहें Prahar Times.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।